जय हिंद साथियों। साथियों आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं ctet 2014 का ऑफलाइन वाला पेपर। और आज की इस वीडियो में ईवीएस का 30 क्वेश्चन जो पूछा जाता है, 30 का 30 ऑफिशियल आंसर की के अनुसार एक्सप्लेनेशन करने वाले हैं, क्योंकि अब आप लोग को जो है प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है वह इम्पोर्टेंट हो गया है, क्योंकि एग्जाम जो है ऑफलाइन हो गया है, इसीलिए प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन इम्पोर्टेंट हो गया है। तो साथियों आप लोग को बता दो कि प्रीवियस ईयर का जितना भी क्वेश्चन है ऑलरेडी हम इस चैनल पे करा दिए हैं। अगर आप नहीं देखे हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट को जाकर के चेक कर सकते हैं या हमारे इस चैनल के आईडी को जाकर के चेक कर सकते हैं। सभी वीडियो आप लोग को प्रीवियस ईयर का सभी सब्जेक्ट का मिल जाएगा, तो आप जो है आईडी को जाकर के चेक कर सकते हैं। चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरुआत करते हैं। तीस क्वेश्चन है और फटाफट से हम समझते जाते हैं। अगर आप तीस में से कितना का जवाब देते हैं ये कमेंट बॉक्स में आप लोग देते चलिएगा। चलिए पहला क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन इकसठ नंबर का होता है ईवीएस का क्वेश्चन है, कांसा, इसी को हम क्या कहते हैं, ब्रांज कहते हैं। दो धातुओं का मिश्रण है, ये दो धातु कौन कौन है? देखिए आप लोग को एक ट्रिक याद करना दोस्तों, क्या याद करना, का कांटी। देखिए ये आप लोग को याद करना क्या है, का कांटी। इस का से क्या याद हो जाएगा आप लोग को, कांसा, और इस का से आप लोग को याद हो जाएगा कॉपर, और इस टी से टीन, यानी कॉपर और टीन का मिश्रण है, यानी कांसा, इसी को क्या कहते हैं, ब्रांज कहते हैं। ये किसका मिश्रण है, तो कॉपर और टीन का। कॉपर को ही क्या बोलते हैं, तांबा बोलते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर यहाँ आप देखिए दो में है तांबा, और क्या है, टीन है, तो टीन। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन होगा बासठ नंबर का। बासठ नंबर का क्वेश्चन है, निम्नलिखित समूहों में से उस समूहों का चुनिए जिसमें खाना पकाने के तरीके जो है सही दिए गए, यानी खाना पकाने का तरीका जो है वह सही क्रम में कौन दिया गया है। तो आप देखिए ऑप्शन नंबर यहाँ पे चार में देखिए, बाकी ऑप्शन भी देख सकते हैं, लेकिन ऑप्शन नंबर चार देखिए कि सबसे पहले क्या करेंगे, सेकेंगे, यानी सेक कर, उसके बाद क्या करेंगे, तल कर, और उसके बाद भून कर। यानी सबसे पहले क्या करेंगे, सेकेंगे, उसके बाद तलेंगे, और उसके बाद क्या करेंगे, भूनेंगे। ये ऑप्शन बेस्ट है। राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे तिरसठ नंबर का, जो कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट से। आप लोग को पता हो कि माउंट एवरेस्ट कहाँ है, ये नेपाल में है। देखिए सही कथन को पहचानना है। देखिए जम्मू कश्मीर में तो नहीं है, ये कहाँ पे, नेपाल में है, देख सकते हैं। भारत में भी नहीं है और ये तिब्बत में भी नहीं है, कहाँ पे है, नेपाल में है। और इसकी ऊंचाई कितनी है, तो ये है नवासी सौ मीटर। अगर यहाँ पे एक्चुअल मान देखा जाए तो कितना होता है, ये अठासी सौ पचास मीटर होता है। तो लगभग में इसी को लिखा गया कितना, नवासी सौ मीटर। और ये कहाँ पे है, नेपाल में है। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे चौंसठ नंबर का, जो कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा सा यहाँ पे हम जूम कर दिए, देखिए देख सकते हैं ये क्वेश्चन 2014 का है और ये पेपर वन का क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए चौंसठ नंबर का कि रेगिस्तानी ओक एक पेड़ का नाम है जिसके जड़ें उस गहराई तक जमीन में भीतर जाती हैं जब तक कि पानी तक न पहुंच जाए। इस पेड़ की जड़ों की गहराई इस पेड़ की ऊंचाई का लगभग तीस गुनी। साथियों ये आप लोग ध्यान रखना, अगर कोई ऐसा पेड़ है जो तीस गुनी पाई जाती है वह कहाँ पे पाई जाता है, ये ऑस्ट्रेलिया में। और ये बहुत बार पूछा गया भी क्वेश्चन है। और उस पेड़ का नाम क्या है, तो रेगिस्तानी ओक है, ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे पैंसठ नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या है कि कोई रेलगाड़ी गांधी धाम से 16 जुलाई 2014, देख सकते हैं यहाँ पे 2014 है। अगर आपका एग्जाम 2024 में हो रहा है तो यहाँ पे 2024 भी आपको क्वेश्चन में दे सकते हैं। कितना बजे चला है, तो पाँच बज के पंद्रह मिनट में, और पहुँचते कब है, 18 जुलाई को, और कितना बजे, चार बज के पैंतालीस मिनट में। देखिए यहाँ पे 16 जुलाई के बाद 17 जुलाई होगा, यानी एक दिन एक रात मिलाकर ये कितना घंटा, 24 घंटा ये हो जाएगा। ठीक, यहाँ पे देखिए 24, एक दिन और एक रात मिला के 24 घंटा हो गया। उसके बाद देखिए 16 जुलाई, फिर 17 जुलाई ले लीजिए, उसके बाद होगा 18 जुलाई। अब यहाँ पे 18 जुलाई को कितने बजे पहुँचते हैं, चार पैंतालीस में, चला है कितना में, पाँच पंद्रह में। अगर यहाँ पे साथियों पाँच पंद्रह में पहुँचता तब कितना 24 घंटा हो जाता, लेकिन आधा घंटा पहले पहुँच रहे हैं, मतलब 24 घंटा में आधा घंटा पहले, तो कितना साढ़े तेईस घंटा, यानी तेईस पॉइंट पाँच घंटा। तो टोटल समय कितना हो गया, तेईस से चौबीस कितना सैंतालीस पॉइंट पाँच, यानी साढ़े सैंतालीस घंटा हो गया। उसके बाद देखिए दूरी कितना दिया गया, छब्बीस सौ छियालीस दिया गया। हमको निकालना क्या है, यहाँ पे चाल निकालना है। तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। तो दूरी है छब्बीस सौ छियालीस और समय कितना निकला सैंतालीस पॉइंट पाँच। इसको भाग करेंगे तो लगभग निकल जाएगा कितना, पचपन पॉइंट छिहत्तर निकल जाएगा। कितना, पचपन पॉइंट छिहत्तर। ऑप्शन देखिए साथियों यहाँ पे सत्तावन तो नहीं होगा, उसके बाद देखिए पचपन भी दिया गया है और यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि छप्पन भी दिया गया है। तो पचपन पॉइंट छिहत्तर आया ना, तो लगभग में छप्पन के आसपास, इसीलिए राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर दो होगा, ना कि ऑप्शन तीन होगा। राइट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है छियासठ नंबर का, बिहार राज्य के लोगों के लिए मधुमक्खी पालन शुरू करने की सबसे अच्छी अवधि कौन सी है? ये तो बहुत बार पूछा गया है, कब, तो अक्टूबर से दिसंबर, जो अभी समय चल रहा है दिसंबर महीना भी है, तो क्या होगा, अक्टूबर से दिसंबर। और बिहार में कहाँ पे, तो मुजफ्फरपुर के बोचहा गांव में, ये भी ध्यान रखना, मुजफ्फरपुर के बोचहा गांव में पालन किया जाता है। समय क्या है, अक्टूबर से दिसंबर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन यहाँ पे सड़सठ नंबर का देख सकते हैं, इसको आपको कूट के माध्यम से जवाब देना है सड़सठ का। चलिए पढ़ देते हैं। क्वेश्चन है कि खेजरी वृक्ष के बारे में, खेजरी वृक्ष के बारे में आपको बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। यह वृक्ष मुख्यतः रेगिस्तानी क्षेत्रों में पाया जाता है, बिल्कुल पाया जाता है। इससे अधिक जल की आवश्यकता नहीं होती है, नहीं होती, ये भी सही है। यह छायादार वृक्ष है जिसकी छाया बच्चे खेलना पसंद करते हैं, छाया में तो बच्चे अवश्य खेलेगा, ये भी क्या होगा, ऑप्शन नंबर ये सही है। चार में क्या है कि यह अपने तने से जल एकत्र करता है और लोग पतले पाइप, देखिए पतले पाइप से ये खेजरी वृक्ष के नहीं करते, ये दूसरा है, वह कौन सा है ये आप लोग कमेंट में बताना, ये ऑप्शन गलत है। क्या होगा, एक दो तीन, एक दो तीन ऑप्शन नंबर एक में है, राइट आंसर ऑप्शन एक हो गया। चलिए फास्ट में देखते हैं, ज़्यादा समय हम नहीं लेंगे। उसके बाद देखिए अड़सठ नंबर का, अड़सठ नंबर का क्वेश्चन है कि हाथियों के विषय में नीचे दिए गया कौन सा कथन सही है, ये बताना है कि हाथी के बारे में। देखिए साथियों कि हाथी से जो है हर साल क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए आप लोग हाथी के बारे में दो चार पॉइंट जितना भी है आप लोग याद कर लीजिएगा। चलिए ऑप्शन देखिए कि हाथी अपना अत्यधिक भार होने के कारण बहुत आराम करना पसंद करते हैं। तो हाथी क्या है, बहुत आराम तो पसंद करते हैं लेकिन भार होने के कारण नहीं करते, ये ऑप्शन नहीं होना चाहिए। ऑप्शन दो देख लेते हैं, तीन महीने के हाथी के बच्चे का भार लगभग दो क्विंटल यानी दो सौ किलो होता है, ये बिल्कुल राइट है। ये क्या होगा, ऑप्शन नंबर दो इसका सही है। बाकी ऑप्शन भी देख लेते हैं, बाकी ऑप्शन देखिए यहाँ पे है तीन नंबर का, देखिए ऑप्शन क्या है कि वयस्क हाथी एक दिन में दो क्विंटल, दो क्विंटल नहीं एक क्विंटल ही खाते, यानी एक सौ किलो ही खाते, ये गलत है। उसके बाद हाथी दिन में आठ से दस घंटा नहीं, आठ से दस नहीं, दो से लेकर के चार घंटा ही आराम करते, ये भी गलत है। तो राइट आंसर क्या निकला था, ऑप्शन दो ही निकला था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है उनहत्तर नंबर का, इसको भी थोड़ा सा छोटा कर देते हैं। चलिए पढ़िए और कमेंट में आप लोग आंसर देते चलिए। देखिए क्या है कि नीचे दिए गए पैराग्राफ पढ़िए और जिस गांव से है उसको अपने घर के विषय में लिखा गया है। देखिए, मैं गांव से आया हूँ, हमारे गांव में अत्यधिक वर्षा होती है, इसलिए हमारे घर धरती से लगभग दस से बारह फुट ऊपर यानी तीन से साढ़े तीन मीटर ऊंचे बने होते हैं। इन्हें मजबूत बांस, साथियों बांस जब भी आप लोग को ऑप्शन में मिल जाए तो आप लोग को डायरेक्ट क्या आंसर करना, असम करना। राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है सत्तर नंबर का। ज़्यादा समय नहीं लेंगे क्योंकि आप लोग को फास्ट में अब रिवीजन करना है, समय कम बचा हुआ एग्जाम का। सत्तर नंबर का है कि ब्रेल लिपि में मोटे कागजों पर उभरे हुए बिंदु बने होते हैं, यह लिपि आधारित होती है। कितने बिंदु पे, छह बिंदु पे। डायरेक्ट ये आप लोग को क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी का पूछा गया है। और ब्रेल लिपि किसके लिए प्रयोग किया जाता है, अंधे व्यक्ति के लिए या बहरा व्यक्ति के लिए। आप लोग कमेंट बॉक्स में इसको भी जवाब दे दीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है इकहत्तर नंबर का, निम्नलिखित पक्षियों में से कौन काफी हद तक अपनी गर्दन को पीछे तक घुमा सकता है? कौन पक्षी है जो काफी हद तक अपने गर्दन को पीछे घुमा सकता है? क्या होगा? उल्लू है। लेकिन यहाँ पे कौवा जो यानी कौवा तो होगा नहीं, एक ऑप्शन है मैना, तो मैना ये काफी हद तक नहीं घुमाते हैं। अगर यहाँ पे झटके से रहेगा, अगर साथियों यहाँ पे कह देगा कि झटके से कौन सा पक्षी घुमाता है, तब आप लोग को मैना टिक करना। लेकिन यहाँ पे बोल रहा है कि काफी हद तक यानी 360 डिग्री पर कौन घुमाता है, तब आप लोग को यहाँ पे उल्लू टिक करना है। तो राइट आंसर क्या होगा? इकहत्तर का उल्लू हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है बहत्तर नंबर का। देखिए बहत्तर नंबर का क्वेश्चन है कि हमारे देश के नीचे दिए गए भाग में खाने की चीज़ें जैसे टेपी ओक्का और नारियल, देखिए इतना ही ध्यान रखना है, टेपी ओक्का और नारियल जब भी आप लोग को क्वेश्चन में मिल जाए तो केरल ऑप्शन खोजना है, जो कि ऑप्शन नंबर चार में है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है तिहत्तर नंबर का कि कोई डॉक्टर एक मरीज को खाने के लिए कुछ दवाइयाँ लिखता है और साथ ही गुड़, आंवला और हरे पत्तेदार, देखिए ये आप लोगों को खोजना है, गुड़, आंवला और हरे पत्तेदार, इसके कारण से कौन सा रोग होगा? एनीमिया उसके पास रोग होगा, इसीलिए डॉक्टर सलाह दिया गया है किसका खाने के लिए? गुड़, आंवला और हरे पत्तेदार सब्जी को। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर चार। देखिए जो हम टिक किए हैं, जो यहाँ पे घेरे हैं, ये अगर आप लोग को क्वेश्चन में मिल जाए तो आपके पास अगर समय नहीं हो एग्जाम में तो डायरेक्ट आप लोग को एनीमिया टिक करके आ जाना है। चलिए आगे देखते हैं। आगे है यहाँ पे चौहत्तर नंबर का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कुछ पक्षी हमारे तुलना में चार गुनी अधिक दूरी तक देख सकते हैं। ये पक्षी है, बस तीन ही पक्षी है, चील, बाज और गिद्ध। यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री में है। तीन ऐसे पक्षी है जो मनुष्य की तुलना में चार गुना अधिक तक जो है वो देख सकता है। वह कौन सा पक्षी है? यहाँ पे चीज नहीं होगा, चील होगा। चील, बाज और गिद्ध, ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। आगे देखिए हमें पचहत्तर नंबर का क्वेश्चन है कि भारत के मानचित्र में दिल्ली की स्थिति के सापेक्ष हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला और मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल क्रमशः स्थित है। साथियों आप लोग को मैप से जो है ना, भारत के मैप से एक या दो क्वेश्चन फिक्स रहेगा। देखिए आपको आंसर कैसे लगाना है इसको, सबसे पहले यहाँ पे भारत का मैप हम बना देते हैं। ये मान लीजिए भारत का मैप है, देखिए सही से नहीं बना, आपको फिगर पे नहीं जाना, समझना है। ये है भारत का मैप। देखिए सबसे पहले बोल रहे हैं कि दिल्ली, तो दिल्ली मान लीजिए यहाँ पे दिल्ली है फिगर में, भारत का मैप अगर आप लोग याद किए होंगे तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे दिल्ली है।
उसके बाद हिमाचल प्रदेश, इसके ऊपर में होता है हिमाचल प्रदेश, एचपी हिमाचल प्रदेश। और मध्य प्रदेश बीचों बीच, यानी दिल्ली के थोड़ा सा नीचे में यहाँ पे एमपी होता है बीचों बीच। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल क्रमशः स्थित है दिल्ली के सापेक्ष, यानी दिल्ली तो यहाँ पे, यहाँ पे देखिए कलर को हम चेंज कर देते हैं। देखिए यहाँ पे दिल्ली है, यहाँ पे क्या दिल्ली, अब दिल्ली के सापेक्ष बोल रहे हैं। एक पॉइंट साथियों ध्यान रखना कि जिसके सापेक्ष बोल रहे हैं वहां से आप लोग को देखना है। यहाँ पे बोल रहे हैं कि दिल्ली के सापेक्ष, यहाँ पे देख सकते हैं कि दिल्ली के सापेक्ष, तो दिल्ली यहाँ पे। अब यहाँ पे दिशा आप लोग को ड्रॉ करना है, ऐसे करके ड्रॉ करते हैं, ऐसे करके और ऐसे करके। इधर क्या होता है ईस्ट वेस्ट, ऊपर में नॉर्थ और नीचा में साउथ हो जाएगा। अब देखिए हिमाचल प्रदेश उत्तर हो गया, उत्तर यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद जो है मध्य प्रदेश नीचा यानी दक्षिण, साउथ दक्षिण में देख सकते हैं कि ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस तरह का क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आएगा। चलिए आगे देखते हैं, छिहत्तर नंबर का क्वेश्चन है कि ईवीएस का संक्षेपण। देखिए ईवीएस का पूरा नाम क्या है, ये भी पूछ दिया है। ईवीएस इसका पूरा नाम क्या है, देख सकते हैं ऑप्शन नंबर चार एनवायरमेंटल स्टडीज। ये भी आप लोग को ध्यान रखना है, ये आसान क्वेश्चन है, ये भी पूछ लिया गया। चलिए अगला देखते हैं सतहत्तर नंबर का, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, इसको थोड़ा सा हम जो छोटा कर दिया। चलिए क्वेश्चन है कि कौन सा प्राथमिक स्तर पर स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण का उद्देश्य नहीं है, कौन नहीं है ये आप लोग को बताना है। देखिए ऑप्शन नंबर एक पर ये कि कक्षा कक्ष में होने वाली अधिगम को विद्यालय के बाहर दुनिया, देखिए बाहरी दुनिया एनसीएफ भी कहता है कि बच्चों को कुछ भी चीज़ सिखाने के लिए उसके बाहरी ज्ञान से अवगत कराना चाहिए, तो ये ऑप्शन सही है, लेकिन यहाँ पे नहीं पूछा गया है। तो देखिए ऑप्शन दो पढ़िए, शिक्षक कक्षा कक्ष में कड़े अनुशासन, यहाँ पे कड़े अनुशासन क्यों देंगे, उसको समझाएंगे, आ, उसको फटकारेंगे नहीं, उसको समझाएंगे। यहाँ पे कड़े अनुशासन लिखा गया, ये गलत है और यहाँ पे गलत ही पूछा गया है, तो यही आपको सही आंसर हो जाएगा। गलत है यानी गलत ही पूछा गया है, तो ये आप लोग को दो ऑप्शन जो है ये सही इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी देखिए यहाँ पे अवश्य जो है अभिप्रेरित करना चाहिए, ये भी सही है। बच्चों को अपने निकट परिवेश से यानी बाहरी ज्ञान से जोड़ने के लिए कर, ये भी सही है। तो गलत कौन है, गलत दो है और यही पूछा भी गया है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सतहत्तर का ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए अठहत्तर नंबर का, थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं, रेड कलर बेहतर लगता है। देखिए आंचल अपने कक्षा पाँच में पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में अक्सर गहन जांच पड़ताल वाले कल्पनात्मक प्रश्न पूछती है, उसके द्वारा इस प्रकार के प्रश्न करने का उद्देश्य क्या है। यानी आंचल जो प्रश्न पूछ रही है तो प्रश्न पूछने का उद्देश्य क्या है। ऑप्शन एक पर यह कि अवलोकन कौशल से, या संवेगात्मक कौशल से, या चिंतन कौशल से, या बोलने संबंधी कौशल से। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा 78 का? देखिए 78 का राइट आंसर हो जाएगा चिंतन कौशल से। वो थिंकिंग कर रहे हैं प्रश्न के बारे में कि आखिर ये होता क्या है, यानी चिंतन, थिंकिंग का मतलब क्या होता है? चिंतन, जो कि ऑप्शन नंबर 3 इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए 79 नंबर का। देखिए 79 का क्वेश्चन यहाँ पे थोड़ा धुंधला भी है और यहाँ पे थोड़ा बड़ा है, आप लोग इसको पढ़ करके जवाब दीजिएगा, सही से नहीं दिख रहा है ये। अब ये आप लोग को अगर दिख रहा है तो कमेंट बॉक्स में पढ़ करके इसको जवाब दीजिएगा। चलिए हम आगे बढ़ जाते हैं। आगे क्वेश्चन है 80 नंबर का। देखिए 80 नंबर का भी क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है। देखिए क्वेश्चन क्या है कि खेल जो हम खेलते हैं प्रकरण के शिक्षण में शिक्षार्थियों की अधिगम भागीदारिता के लिए निम्न में से कौन सी शिक्षण युक्ति अधिक प्रभावी होगी? ऑप्शन पढ़िए, शिक्षार्थियों को खेल के मैदान में ले जाना और उन्हें अलग-अलग दिनों में अलग-अलग खेल खिलाना। ये तो अच्छा लग रहा ऑप्शन, ये ऑप्शन तो सही है। बाकी ऑप्शन में देखिए खेल कार्ड कभी भी नहीं बनाना चाहिए, गलत है। शिक्षार्थियों को भीतर और बाहर खेले जाने वाले विभिन्न के नाम को याद करना, याद नहीं करेंगे नेगेटिव टैग वर्ड। शिक्षार्थियों को टेलीविजन पर खेल संबंधी कार्यक्रमों को देखने के लिए, देखने के लिए नहीं उसको जब प्रैक्टिकल करवाएंगे, ये ऑप्शन भी गलत है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर 1 इसका सही हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है 81 नंबर का। 81 नंबर का क्वेश्चन पढ़िए और कमेंट बॉक्स में जो आप लोग इसका आंसर दीजिए 81 का। देखिए निम्न में से कौन सा पर्यावरण की रक्षा यानी पर्यावरण की कक्षा में रूपात्मक आकलन का समुचित कार्य नहीं है, कौन नहीं है ये पूछा गया है। पाठ में दी गई महत्वपूर्ण शब्दावली की परिभाषा की व्याख्यान करना, व्याख्यान करना यानी परिभाषा को क्यों करेंगे, ये तो नहीं है, ये तो गलत है। उसके बाद देखिए दिए गए प्रयोगात्मक क्रियाकलापों को पूरा करना और अपने अवलोकन को दर्ज करना, ये भी नहीं है। उसके बाद देखिए दिए गए प्रयोगात्मक प्रारूप के चिन्हांकन वाले आरेख बनाना, जल प्रदूषण की कहानियों के विषय में चर्चा करना। देखिए समुचित कार्य नहीं है, नहीं है पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा, क्योंकि परिभाषा बच्चे को नहीं बताना चाहिए, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन आयोग ने जो है इसका ऑप्शन 4 बताया है, लेकिन 4 होगा नहीं, इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। देखिए आयोग इसका ऑप्शन 4 लिया है, लेकिन बाद में जो है इसको नेग्लेक्ट कर दिया है, इस क्वेश्चन को छांट दिया गया है। इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है 82 नंबर का।
बिरासी नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या है कि जीव जंतुओं पर आधारित पाठ को पढ़ाने के शीतल कक्षा चार के शिक्षार्थियों के लिए चिड़ियाघर के भ्रमण का आयोजन करती है। यह डैश डैश में शिक्षार्थियों की मदद करेगा, यानी चिड़ियाघर भ्रमण करने के लिए विद्यार्थी को ले जाते हैं, तो यह क्या मदद करता है बच्चे को, देख सकते हैं। ऑप्शन देखिए, जीव जंतु संरक्षण के कौशल के विकास, या ऑप्शन दो में देखिए कि दैनिक समय सारणी की चर्चा में बदलाव, या कक्षा कक्षीय अधिगम को वास्तविक जीवन की परिस्थितियों के साथ जोड़ने, ये ऑप्शन बेहतर लग रहा है। बाकी देखिए जीव जंतुओं को पालतू कैसे बनाया जाता है ये तो होगा नहीं। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर थ्री, ये पॉजिटिव टैग वर्ड भी इसमें देखने के लिए मिल रहा है कि साथ जोड़ने के लिए। चलिए आगे देखते हैं। आगे होगा तिरासी नंबर का। तिरासी नंबर का क्वेश्चन है कि शालिनी कक्षा पाँच के शिक्षार्थियों को पोषण पर आधारित प्रकरण से परिचित कराना चाहती है, उन्हें क्या, उन्हें ऑप्शन पढ़िए। श्यामपट्ट पर पाचन तंत्र का आरेख बनाना चाहिए, बिल्कुल नहीं बनाना चाहिए, इसको समझाना चाहिए। पोषक तत्वों से भरपूर विभिन्न प्रकार के भोजन के उदाहरण देने चाहिए, चलिए ये ऑप्शन सही है। बाकी पढ़िए, विभिन्न प्रकार के भोजन को प्रदर्शित करने वाले चार्ट का प्रयोग, चार्ट नहीं बनाएंगे। चौथा ऑप्शन देखिए, शिक्षार्थियों से यह कहना चाहिए कि वे अपने अपने टिफिन का बॉक्स खोले, उसके तत्वों को अवलोकन करे और उसके बाद उन्हें व्याख्यान करनी चाहिए। देखिए ये ऑप्शन यहाँ पे बेहतर है। ऑप्शन हालांकि यहाँ पे दो भी सही है, लेकिन दो से बेहतर ऑप्शन यहाँ पे चार है, इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा, तिरासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। ऑप्शन चार यहाँ पे बेहतर ऑप्शन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन होगा चौरासी नंबर को। चलिए थोड़ा सा यहाँ पे बड़ा कर दिए हैं। क्वेश्चन है कि रश्मि को यह सिखाया जाता है कि वह प्रश्न पत्र बनाते समय निम्न चरणों का अनुपालन करे, कौन सा क्रम का वह अनुपालन करेगा। देखिए सबसे पहले वह क्या करेगा कि रूपरेखा डिजाइन तैयार करेगा, सबसे पहले दो हो जाएगा। उसके बाद क्या करेगा कि ब्लू प्रिंट तैयार करना, चार हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा कि प्रश्न लिखना, और प्रश्न लिखने के बाद वह संपादन करेगा, समस्या का निराकरण करेगा। यानी एक के बाद क्या होगा, तीन होगा। एक के बाद तीन देखिए यहाँ पे दिया गया, लेकिन पहले कौन बताए थे, दो। ऑप्शन नंबर यहाँ पे दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। आगे है पचासी नंबर का। देखिए पचासी नंबर का क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा कर दिया है कि हरप्रीत अपने शिक्षार्थियों को यह सुझाव देना चाहती हैं कि पर्यावरण संरक्षण के लिए किस प्रकार का एक व्यक्ति सबसे अच्छे संभावित तरीके से अपना योगदान दे सकता है, उनका सबसे बेहतर सुझाव हो सकता है। आने जाने के लिए सार्वजनिक साधनों का प्रयोग करना। देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर एक ही हो जाएगा। बाकी ऑप्शन भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। ऑप्शन एक ही इसका बेहतर ऑप्शन था। चलिए अगला देख लेते हैं। अगला यहाँ पे छियासी नंबर का।
क्वेश्चन है, कक्षा पाँच के शिक्षार्थियों में जिज्ञासा जागृत करने का निम्न में से सबसे प्रभावी तरीका, यानी बच्चों के अंदर जो है जिज्ञासा बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए ये आप लोग को बताना है। चलिए ऑप्शन देखिए कि अधिगम हस्तपरक अनुभव प्रदान करना, हस्तपरक क्यों, ये तो नहीं कर सकते, गलत। लिखित कार्य में उन्हें जो है अधिक अभ्यास देना, अधिक अभ्यास दे करके नहीं हो सकता है। अक्सर कोई परीक्षणों का आयोजन करना, कोई एक परीक्षण का आयोजन करके भी नहीं कर सकते, लेकिन गहन जांच परख करेंगे, गहराईता से जांच करेंगे कि बच्चे के अंदर क्या गड़बड़ी है, तब उसको क्या कर सकते हैं, जिज्ञासा हम बढ़ा सकते हैं। बेहतर ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं, अगला होगा सतासी नंबर का। चलिए थोड़ा सा इसको छोटा कर दिया। देखिए सतासी नंबर का क्वेश्चन क्या है कि यदि एक महीने के लिए बिजली न हो तो हर तो हमारा जीवन किस प्रकार प्रभावित होगा, इस प्रश्न को पूछने का उद्देश्य क्या है, ये बताना है। तो ये ऑप्शन से ही होगा, तो ऑप्शन देख लीजिए सतासी का। ऑप्शन एक देखिए कि समुचित तरीके से बिजली का प्रयोग करने के प्रति शिक्षार्थियों को संवेदनशील बनाना। चलिए ये ऑप्शन तो ठीक लग रहा है। बाकी देखिए बिजली के स्रोतों के विषय में शिक्षार्थियों का आकलन करना, आकलन नहीं कर सकते, ये ऑप्शन गलत है। उसके बाद देखिए शिक्षार्थियों के कल्पनात्मक और चिंतन और चिंतन परक कौशलों को विकास करना, देखिए चिंतन थिंकिंग करके ये बेहतर ऑप्शन है, इसीलिए राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर थ्री ही हो जाएगा। ऑप्शन एक भी सही है, लेकिन एक के तुलना में बेहतर ऑप्शन क्या है, ऑप्शन थ्री है। बाकी ऑप्शन चार भी देख सकते हैं। देखिए पेटागोजी क्या कहता है, पेटागोजी यही कहता है कि जो ऑप्शन यानी प्रश्न के बहुत करीब है, प्रश्न के बहुत नजदीक है, वही ऑप्शन आप लोग को टिक करना है। तो ऑप्शन एक के तुलना में ऑप्शन जो है थ्री ये बेहतर है, इसीलिए राइट आंसर क्या होगा, सतासी का ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन है अठासी नंबर का। देखिए अठासी नंबर का क्वेश्चन है, कक्षा पाँच की पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक के एक पाठ में सर्वेक्षण और लेखन पर एक भाग का मुख्य उद्देश्य है, क्या उद्देश्य है ये बताना है। देखिए ऑप्शन पर ये शिक्षार्थियों को समान जानकारी का आकलन करना, आकलन करके नहीं कर सकते हैं। शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराना, वे चीज़ों को खोजे और सीखे। देखिए अवसर और चीज़ें को खोजे और सीखे, खोज करके सीखेगा, ये बेहतर ऑप्शन है और इसका राइट आंसर यही हो जाएगा। नवासी क्वेश्चन है कि वृक्ष संरक्षण की अवधारणा के विषय में शिक्षार्थियों को संवेदनशील बनाने के लिए गुंजन निम्नलिखित क्रियाकलापों का आयोजन करती है। ऑप्शन पढ़िए, प्रत्येक शिक्षार्थी को इस बात के लिए प्रोत्साहित करना कि वे एक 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 वृक्ष को अपनाए और उसकी देखभाल करेंगे। चलिए आगे ऑप्शन भी पढ़ लेते हैं।
आगे ऑप्शन देखिए बी नंबर का क्या है कि वन संरक्षण पर वाद विवाद, वाद विवाद तो होगा नहीं। उसके बाद देखिए तीन नंबर क्या है कि वृक्षों पर आधारित पोस्टर निर्माण नहीं कर सकते हैं। शिक्षार्थियों को कटी लकड़ियों के भंडारण दिखाना, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। चलिए ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा था, एक पेज पे नहीं आ पाया। चलिए और यहाँ पे देख सकते हैं कि चार, ये ऑप्शन नंबर यहाँ पे चार डी में दिया गया है। चलिए लास्ट क्वेश्चन है नब्बे नंबर का, थोड़ा सा इसको छोटा कर देते हैं। चलिए पढ़िए और बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है कि कक्षा पाँच के शिक्षार्थियों को यदि यह समाप्त हो जाए, पाठ पढ़ाने के बाद शिला प्रकरण के विषय में शिक्षार्थियों की समझ के स्तर के विषय में जानने के लिए एक परीक्षण प्रसारित करती है। उसे यह जानकर आश्चर्य होता है कि एक बड़ी संख्या में शिक्षार्थी संबंधित अवधारणा को नहीं समझ पाए, इसका प्रमुख कारण हो सकता है। क्या कारण हो सकता है? ऑप्शन पढ़िए। उसने प्रकरण पढ़ाने के लिए सही पद्धति का प्रयोग नहीं किया था, ये ऑप्शन है ऑप्शन नंबर एक। चलिए बाकी ऑप्शन भी देख लेते हैं। ऑप्शन दो में देखिए, शिक्षार्थियों के संज्ञानात्मक स्तर पर अच्छा नहीं था, ये तो नहीं हो सकता, शिक्षार्थी कैसे अच्छा नहीं था। यह प्रकरण पाठ्यपुस्तक में शामिल किए जाने योग्य नहीं था, गलत है। उसके बाद शिक्षार्थियों को यह प्रकरण रोचक नहीं लगा, ये भी ऑप्शन गलत है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। नब्बे का ऑप्शन क्या हो गया? एक हो गया। तो कुल मिलाकर के साथियों हम तीस क्वेश्चन का डिस्कस किए ईवीएस का, जो कि 2014 का ऑफलाइन वाला पेपर था। इस तीस में से आप लोग कितना सही किए हैं वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप लोग कमेंट करके बताइए, क्योंकि अब आप लोग का एग्जाम जो है वो ऑफलाइन होने वाला है, इसलिए आप लोग अधिक से अधिक मात्रा में ऑफलाइन क्वेश्चन का प्रैक्टिस करें। चलिए फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, नए क्वेश्चन के साथ। अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। चलिए फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।